प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। आपको पता होना चाहिए कि आज जो है हम सांख्यिकी चैप्टर से संबंधित सभी VVI objective question का डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और अगर आप आज के क्लास में बताए गए सभी क्वेश्चन का तैयारी करके एग्जाम में जाते हैं तो आपका इस चैप्टर से एक भी objective question एग्जाम में नहीं छूटेगा, क्योंकि सारे के सारे महत्वपूर्ण objective question आज हम आप लोगों को बहुत ही आसान तरीका से और ट्रिक के साथ हम आपको सिखाने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्लास होगा, शुरू से अंत तक बने रहिएगा और एक एक चीज़ों को ध्यान से सीखने समझने की कोशिश कीजिएगा। और अगर आप लोग पेड कोर्स ज्वाइन नहीं किए हैं तो आप लोग जो है इस नंबर पर कॉल करके पेड कोर्स के बारे में सारा जानकारी ले सकते हैं और अभी आपको 50% का ऑफ भी जो है मिल जाएगा, तो आप अभी ज्वाइन करेंगे तो ज़्यादा फायदा आपको देखने को मिलेगा। और अगर आप लोग जो है सभी सब्जेक्ट का VVI objective question का PDF, VVI subjective question का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल फ्री में प्राप्त करना चाहते हैं तो आप लोग LGR Study app जरूर डाऊनलोड कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर आप लोग प्ले स्टोर पर LGR Study app search कीजिएगा तो वहां से भी आप लोग डाऊनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करेंगे आज के महत्वपूर्ण क्लास को। और आज का जो हमारा फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो आपके सामने उपस्थित है। बहुत ही सिंपल है, बट इस टाइप के क्वेश्चन एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता ही आता है प्रत्येक साल, तो सीखने का कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन है कि प्रथम 10 समप्राकृतिक संख्याओं का माध्य ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आप फास्टली क्या कीजिए, 10 समप्राकृतिक संख्या लिख लीजिए। तो 10 समप्राकृतिक संख्या क्या होगा, तो सबसे पहला 2 होगा, फिर 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 और 20, ये हो गए 10 समप्राकृतिक संख्या। अब इस सभी को क्या कर देना है, आपको जोड़ देना है। सभी को क्या करना है, जोड़ देना है और जोड़ करके इसमें 10 से भाग दे देना है। वही आपका क्या होगा, माध्य होगा, क्योंकि माध्य निकालने का सूत्र आप लोग पढ़े हैं, आंकड़ों का योग बट्टे आंकड़ों की संख्या। अब ऊपर आप सभी को पहले क्या कर लीजिए, जोड़ लीजिए। जोड़िएगा तो कितना होगा, देखिए 2 और 4 6, 6 6 12, 12 8 20, 10 30, 30 और 12 जो है प्यारे बच्चों आपको पता होना चाहिए कि बयालीस होगा, बयालीस और चौदह, तो बयालीस और देखिए दस होगा बावन और चार, बावन और चार हो जाएगा प्यारे बच्चों छप्पन, छप्पन और यहाँ पर सोलह अगर बात करें तो छप्पन में दस जोड़िएगा तो हो जाएगा आपका जो है छियासठ, और छियासठ और ये वाला छः, छियासठ छः कितना होगा तो सर बहत्तर होगा, बहत्तर और आठ हो जाएगा अस्सी और दस नब्बे, और नब्बे बीस एक सौ दस कितना हो गया यह एक सौ दस हो गया। और इसको भाग देना प्यारे बच्चों नीचे वाले दस से, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा ग्यारह। ग्यारह फाइनल आंसर है जो कि सी ऑप्शन में दिख रहा है। किस ऑप्शन में दिख रहा है? सी ऑप्शन में। तो आप इस तरह से आराम से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो है कि एक, जीरो और पाँच का माध्य निकालिए। बस जिसका प्यारे बच्चों माध्य निकालने के लिए आपको बोलेगा उसको जोड़ दीजिए और उतना से भाग दे दीजिए। तीन संख्या को जोड़ रहे हैं तो तीन से भाग देंगे, एक और जीरो एक और ये पाँच छः हो जाएगा। छः बट्टा तीन का मतलब है तीन दूना छः, यानी कि प्यारे बच्चों आंसर आपका दो आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर सॉरी तीन नंबर ऑप्शन में है। इस तरह से आप माध्य के क्वेश्चन को आराम से ज्ञात कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन के बारे में। प्रथम तीन पूर्ण संख्याओं का माध्य क्या है? तो सबसे पहले आप तीन पूर्ण संख्या लिखिए। तो सर पूर्ण संख्या में पहला होता है जीरो, दूसरा होता है एक और तीसरा होगा दो। अब इसी तीन पूर्ण संख्या का माध्य निकालना है तो इसमें हमें तीनों को जोड़ लेना होगा और तीन संख्या को जोड़ रहे हैं तो तीन से भाग देंगे। जीरो और एक होगा एक और दो ये प्यारे बच्चों तीन होगा, तीन बट्टे तीन कितना होगा तो तीन बट्टे तीन तो सर एक होगा। तो तीन पूर्ण संख्याओं का माध्य आप ऐसे निकालेंगे। एक यानी कि यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल ही क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। तीन के बाद हम प्यारे बच्चों बढ़ेंगे आपके चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन है कि प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य। तो सबसे पहले आप पांच प्राकृत संख्या लिखिए। तो प्राकृत संख्या पहला होता है एक, दूसरा दो, तीन, चार और पाँच। ये हुए प्यारे बच्चों आपका पांच प्राकृत संख्या। अब इसका माध्य निकालना है तो आपको सीधा क्या कर लेना है, इसको जोड़ लेना है, जोड़ लेना है और पांच संख्या को जोड़ रहे हैं तो पांच से भाग दे देंगे। जोड़िए एक और दो तीन, तीन छः, चार दस और पाँच पंद्रह। तो पंद्रह बट्टे प्यारे बच्चों कितना आ रहा है पाँच, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि आंसर आपका तीन फाइनल हो जाएगा, जो कि आपके ऑप्शन नंबर एक में ही गिवन है। नेक्स्ट बात करेंगे प्यारे बच्चों पाँच नंबर क्वेश्चन के लिए। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि प्रथम तीन, प्रथम तीन लगातार प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा। तो भाई साहब आपको तीन लगातार प्राकृत संख्या लिखना है। तो पहला प्राकृत संख्या एक, दूसरा दो और तीसरा तीन, इसका आपको निकालना है माध्य। तो इस तीनों को जोड़ लीजिए, तीन से भाग दे दीजिए। तो देखिए प्यारे बच्चों ऊपर तो हो जाएगा जोड़ करके छः, छः को तीन से भाग देंगे, तीन दूना होता है छः, आप सभी जानते हैं। तो दो यहाँ पर आपका फिर से क्या हो गया, आंसर हो गया, जो कि तीन ऑप्शन में आपको दिख रहा है। इस तरह से फास्टली कर लेंगे आप, बहुत कम टाइम में अधिक से अधिक क्वेश्चन को सीख लेंगे आप। नेक्स्ट हम चलते हैं पाँच के बाद छः नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रथम पाँच पूर्ण संख्याओं का माध्य क्या है। तो सबसे पहले आपको पाँच पूर्ण संख्या लिखना है। पूर्ण संख्या दोस्तों शुरू होता है जीरो से, तो ये एक, अ, जीरो हो गया, जीरो के बाद एक होगा, दो होगा, तीन होगा और चार होगा, पाँच ही हमें लिखना है। तो जीरो से चार तक पाँच हो गए सर। अब इस सभी को आपको क्या कर देना है, जोड़ देना है और पाँच संख्या को जोड़ रहे हैं इसीलिए पाँच से हम भाग देंगे। देखिए कई बच्चे करते हैं कि पाँच तक चले जाते हैं, पाँच बोला तो पाँच तक चले जाते हैं, लेकिन आप ये ध्यान रखिए कि जीरो से आपने शुरू किया है तो चार तक में ही आपका पाँच पूर जाएगा। जीरो और एक, एक और दो तीन, तीन छः और चार दस, दस बट्टे प्यारे बच्चों पाँच, पाँच दूना आप सभी जानते हैं दस होगा, तो दो यहाँ पर आपका फाइनल आंसर है। कुछ कहना कुछ सुनना है ही नहीं, आपके आंसर यहाँ पर दो दिख रहे हैं। नेक्स्ट प्यारे बच्चों सात नंबर क्वेश्चन है कि वर्ग अंतराल 110 से 130 का वर्ग चिन्ह क्या होगा। आपको निकालना है कौन चीज, वर्ग चिन्ह निकालना है। तो वर्ग चिन्ह निकालने का प्यारे बच्चों हमने आप सभी को फॉर्मूला सिखाया है, निम्न सीमा और प्लस ऊपरी सीमा और बट्टे दो सिखाया है कि नहीं, बोलेंगे यस सर। निम्न सीमा प्लस ऊपरी सीमा बट्टे दो, तो निम्न सीमा प्लस ऊपरी सीमा बट्टे दो कर लीजिए। तो अब 110 में 130 जोड़िएगा 240, कितना होगा 240 होगा। एंड इसको दो से भाग दीजिएगा तो 120, कितना होगा 120 आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि आपके चार ऑप्शन में दिए गए हैं। ठीक है, ये ए बी सी डी मान लीजिएगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम बात करेंगे आठ नंबर क्वेश्चन का। माध्य बराबर कल्पित माध्य प्लस जो है विचलनों का योग बट्टा डॉट डॉट में रिक्त स्थान में क्या भरा जाएगा। तो ये हमने आपको सूत्र पढ़ाया है और ये तो डायरेक्ट सूत्र है, सूत्र का कोई चीज़ यहाँ पर गायब कर दिया है और आपको बताना वहाँ पर। तो यहाँ पर जो आपका सही होगा पदों की संख्या, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आ, मतलब माध्य बराबर जो है सूत्र बन जाएगा कल्पित माध्य प्लस विचलनों का योग बट्टे पदों की संख्या। ये आपका बिल्कुल सही आंसर जो है हो जाएगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम बात करेंगे नौ नंबर क्वेश्चन, ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निचली वर्ग सीमा बट्टे दो को क्या कहते हैं? तो अभी जस्ट बताए हैं कि ये वर्ग चिन्ह का सूत्र है। किसका सूत्र है? वर्ग चिन्ह का यह सूत्र है, ये आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस पूछ रहा है कि वर्ग अंतराल दस से बीस का वर्ग चिन्ह है। तो वर्ग चिन्ह फिर से निकालने के लिए आपको बोला वर्ग चिन्ह में होता है निम्न सीमा प्लस ऊपरी सीमा और बट्टे दो। तो बीस दस कितना होगा सर? तीस होगा। और तीस बट्टे दो का मतलब है सर पंद्रह। तीस बट्टे दो ये जानते हैं पंद्रह दूना तीस, यानी कि चार ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों बात करेंगे हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन के लिए। आंकड़ा चौबीस, पंद्रह, बाईस, तेरह, नौ, दस तथा तीस का परिसर आपको निकालना है। तो हमने प्यारे बच्चों आप लोगों को परिसर निकालने का सूत्र बताया था, परिसर। तो जल्दी से बता दीजिए कि परिसर निकालने का सूत्र क्या था। तो परिसर निकालने का सूत्र था उच्चतम चरमान माइनस न्यूनतम चरमान, यानी कि देख लीजिए जितना भी चरमान दिया गया इसमें सबसे बड़ा कौन है, चौबीस, पंद्रह, बाईस, तेरह, तो सबसे बड़ा सर तीस है। तो अधिकतम चरमान माइनस न्यूनतम चरमान, न्यूनतम मतलब सबसे छोटा, तो यहाँ पर सबसे छोटा प्यारे बच्चों नौ दिख रहा है। अब तीस में से नौ घटाइएगा, आपका आंसर आ जाएगा इक्कीस। आपका आंसर कितना आएगा? इक्कीस, यानी कि दो ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए सब फार्मूला का खेल है, फार्मूला बैठाते जाइए आंसर पाते जाइए। नेक्स्ट प्यारे बच्चों है कि एक्स तीन चार और पाँच का माध्य चार हो तो x का मान निकालना है। किसका मान निकालना है? X का मान निकालना है। देखिए यहाँ पर इस का आपको माध्य दिया गया है चार, तो माध्य निकालने का क्या सूत्र होता है? आंकड़ों की योग बट्टा आंकड़ों का संख्या। यहाँ पर आपको माध्य बराबर दिया गया है चार, माध्य कितना दिया है? चार। और माध्य निकालने का सूत्र क्या होता है? तो आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या। तो आंकड़ा है कौन? X तीन चार पाँच, तो हम यहाँ पर लिखेंगे x प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच और बट्टे में क्या रखेंगे सर? तो बट्टे में यहाँ पर चार रखेंगे क्योंकि चार संख्याओं को जोड़ रहे हैं। ये चार के बराबर होगा, चार बट्टे एक कर देते हैं। अब देखिएगा कि क्या होने वाला है। इधर देखिए कि अगर आप ये x जो है इसको x लिखते हैं और इस तीनों को जोड़ते हैं तो तीन और चार सात पाँच बारह, बारह बट्टे में कितना है? चार है, और फिर दाहिने में क्या हो जाएगा सर? चार बट्टे एक हो जाएगा। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, x का मान मिल जाएगा। कोना कोनी गुना करेंगे x प्लस बारह को इस वाले एक से तो x प्लस बारह ही होगा, और चार को चार से गुना करेंगे तो प्यारे बच्चों सोलह हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको x बराबर क्या मिला, सोलह माइनस बारह, क्योंकि ये बारह दाहिने जाएगा तो माइनस बारह हो जाएगा। फिर x बराबर सोलह में से बारह घटाइएगा तो आपको मिलेगा चार, जो कि फाइनल आंसर होगा। एंड यह दिया गया है ऑप्शन नंबर दो में। समझा आपने? इस तरह से आप निकालिएगा जब कभी भी इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिले तब, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं आगे और अगले चीज़ों के ऊपर हम करेंगे डिस्कशन। X का मान निकालने के लिए बोला जा रहा था तो आपने x का मान निकाल लिया है। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि यदि एक चार एक्स पाँच बारह का माध्य सात है तब x बराबर है। सेम क्वेश्चन हुआ कि नहीं हुआ सर? सेम क्वेश्चन है। तो आप यहाँ पर सीधा लिख दीजिए कि इस क्वेश्चन में हमें माध्य दिया हुआ है। माध्य कितना दिया हुआ है? तो माध्य दिया हुआ है सात। माध्य कितना है? सात। और एक से लेकर के यहाँ बारह तक क्या है? चार मान है, ठीक है। तो माध्य निकालने का सूत्र क्या होता है? आंकड़ों की योग बट्टा आंकड़ों की संख्या। तो आंकड़ों का योग कितना सर? एक प्लस चार प्लस एक्स प्लस पाँच और प्लस बारह और बट्टे में क्या होगा सर? क्या को जोड़ रहे हैं? तो एक दो तीन चार पाँच संख्या को जोड़ रहे हैं तो आप पाँच से भाग देंगे। दाहिने में आपका सात है तो हम उसे सात बट्टा एक कर देते हैं। एक बार सॉल्व कीजिए इसको। X जो है इसे x लिख लीजिए, एक और चार पाँच और पाँच दस और बारह, दस और बारह जो है प्यारे बच्चों बाईस हो जाएगा। बाईस बट्टे हो जाएगा यहाँ पर आपका पाँच, दाहिने में हो जाएगा सात बट्टे एक। अब आप इसको कोना कोनी गुना कर लीजिए। कोना कोनी गुना कीजिएगा तो क्या होगा, x प्लस बाईस को एक से गुना कीजिएगा तो x प्लस बाईस होगा। फिर दाहिने देखिए सात पंचे हो जाएगा पैंतीस, सात पंचे कितना होगा पैंतीस होगा। तो x बराबर पैंतीस माइनस बाईस, क्योंकि बाईस दाहिने जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो x बराबर कितना हुआ, पाँच में से दो घटाइएगा तो तीन मिला, तीन में से दो घटाइएगा तो एक मिला। वेल डन, तेरह आंसर जो कि ऑप्शन दो में दिया गया है। सेम इसी तरह से आप बनाएंगे, हमेशा आपको राइट आंसर मिलेगा, बेहतरीन मार्क भी मिलेगा। चौदह नंबर क्वेश्चन भी कुछ वैसा ही है, तीन चार पाँच सत्रह और x का माध्य दिया हुआ है छः, तो आपको x का मान निकालना है। यहाँ पर सीधा लिख दीजिए कि हमें माध्य दिया गया है, कितना, माध्य बराबर छः दिया गया है। अब माध्य निकालने का सूत्र होता है आंकड़ों की योग बट्टा आंकड़ों की संख्या, तो आंकड़ा को जोड़िए, तीन चार पाँच सत्रह और एक्स को जोड़ेंगे, तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस सत्रह प्लस एक्स। अब इसको भाग देंगे हम कितना से, तो भाई साहब एक दो तीन चार पाँच संख्या को जोड़ रहे हैं तो पाँच से भाग देंगे। दाहिने में जो आपका छः है इसको छः बट्टा एक कर देते हैं। सॉल्व कीजिए, जो x दिख रहा है पहले उसको लिख लेंगे और फिर तीन और चार सात पाँच बारह, बारह और दस प्यारे बच्चों बाईस होगा, बाईस और सात हो जाएगा उनतीस, और बट्टे में जो पाँच है वो पाँच रहने दीजिए। दाहिने में छः बट्टे एक है तो छः बट्टे एक रहेगा। कोना कोनी गुना कीजिएगा, x प्लस उनतीस को एक से तो वो सेम टू सेम रहेगा, और पाँच छक हो जाएगा सर जी तीस। अब अगर पाँच छक तीस मिल चुका है तो x का वैल्यू आप आराम से निकाल सकते हैं। दाहिने में तीस होगा, उनतीस को दाहिने भेजेंगे तो माइनस उनतीस होगा, और फिर x बराबर तीस में से उनतीस घटाएगा तो एक होगा। तो x का वैल्यू कितना हो गया पर प्यारे बच्चों, तो आपका एक हो गया। कितना आंसर हो गया? एक। तो आपने समझा कैसे करना है, क्या करना है, नहीं करना है। अब तो सर इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो छूटेगा नहीं, छोड़ेंगे ही नहीं तो छूटेगा कैसे। अब आ जाइए प्यारे बच्चों आगे, और अगला चौदह नंबर क्वेश्चन है कि यदि चार लगातार विषम संख्याओं का माध्य छः है, अच्छा चौदह नंबर बना लिया क्या हमने? हाँ चौदह बना लिया है। छः है तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करना। चार लगातार विषम संख्याओं का माध्य आपको छः दिया गया है तो सबसे बड़ी संख्या क्या है यह आपको बताना है। देखिए अगर बात की जाए विषम संख्या के बारे में तो प्यारे बच्चों आप सभी जानते हैं कि सम संख्या टू एन के रूप में होता है और वहीं विषम संख्या टू एन प्लस वन के रूप में होता है। ये हमने आपको कई बार समझाया होगा और लिखाया पढ़ाया होगा कि विषम संख्या का रूप टू एन प्लस वन होता है। तो इसी के हेल्प से हम यहाँ पर काम करने वाले हैं। आप बताइए कि विषम संख्या का रूप कैसा होता है, तो बोलेंगे सर टू एन प्लस वन के रूप का होता है, टू एन प्लस वन के रूप का होता है विषम संख्या। अब इसने बोला कि लगातार जो है चार विषम संख्या, चार लगातार विषम संख्याओं का माध्य ज्ञात करना है, तो लगातार चार विषम संख्या लिखेंगे। तो अगर पहला विषम संख्या हम टू एन प्लस वन लिए हैं तो दूसरा विषम संख्या क्या लेना होगा, तो sir two n plus three लेना होगा। बोलेंगे कैसे, तो देखिए सिंपल सी बात है, आप किसी भी विषम संख्या में आप अगर दो जोड़िएगा तब जाकर के वो विषम प्राप्त होगा। तो ये टू एन प्लस वन जो है विषम था, इसमें हमने दो जोड़ दिया तो टू एन प्लस तीन हो गया, तो दो विषम संख्या हो गया। अब इसमें दो जोड़िएगा तो टू एन प्लस तीन और दो कितना होगा, पाँच होगा। और फिर इसमें आप अगला संख्या प्राप्त करने के लिए दो जोड़िएगा तो टू एन प्लस और पाँच दो कितना हो जाएगा सर, सात हो जाएगा। और इसमें आप चार से भाग दे दीजिए, कितना से भाग दीजिएगा, चार से। तो ये हो गया प्यारे बच्चों चार लगातार विषम संख्या का माध्य। अब माध्य तो क्वेश्चन में दे रखा है कि छः है, माध्य कितना दे रखा है, छः है। हम कर देते हैं छः बट्टे एक, छः को छः बट्टे हम क्या कर देते हैं, एक कर देते हैं। अब इससे क्या फ़ायदा होगा वो देखिएगा। अब हम इसे सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके हम पहले n का मान निकालेंगे। किसका मान निकालेंगे सर, n का मान निकालने की कोशिश करेंगे। तो चलिए n का मान निकालते हैं। अगर आप सबको जोड़ने के लिए जाइएगा, सबको क्या करने के लिए जाइएगा, जोड़ने के लिए जाइएगा, तो प्यारे बच्चों क्या होगा, आपको सीधा सीधा ये काम करना होगा, कोष्ठ तो हटा देना होगा, कोष्ठ क्या करना होगा, हटा देना होगा। तो ये पहले टू एन प्लस वन है और फिर क्या है, तो कोष्ठ हटाने के बाद टू एन प्लस थ्री और फिर क्या है, तो टू एन प्लस फाइव और फिर क्या है, तो टू एन प्लस सेवन है और बट्टे में चार है। दाहिने में देखा जाए तो छः बट्टे एक है। अब इसको जोड़िए, मतलब सॉल्व कीजिए, सीधा सीधा मैं बता रहा हूँ आपको, तो जोड़िएगा सॉल्व कीजिए, क्या होगा देखिए, ये आपको दिख रहा है दो एन और ये दो एन, चार एन, दो छः एन और दो आठ एन, तो ये हो गया सर आठ एन। इसके बाद देखिए, हम्म, अगर आप आगे समझने की कोशिश करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक और तीन पाँच और पाँच दस और सात कितना सत्रह, और एक मिनट, एक और तीन चार, चार पाँच नौ और सात सोलह ही होगा सर, हमने हल्का मिस्टेक कर दिया, कितना होगा सोलह। तो यहाँ पर प्लस के रूप में हम क्या लिख लेंगे सोलह, बट्टे में ऑलरेडी चार है और फिर दाहिने में आपका होगा छः बट्टा एक। अब कोना कोनी गुना करेंगे, क्या करेंगे अब हम लोग, तो कोना कोनी गुना करेंगे। ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा कि आखिर कोना कोनी गुना करते कैसे हैं। बस आठ एन प्लस सोलह को एक से गुना कीजिएगा प्यारे बच्चों, तो यह जो है वो आठ एन आर प्लस सोलह होगा। दाहिने में छः चौके हो जाएगा चौबीस, दाहिने में कितना हो जाएगा सर चौबीस हो जाएगा। अब मज़े की बात है कि आठ एन बराबर आठ एन बराबर यहाँ पर आपको मिल जाएगा चौबीस माइनस सोलह। तो चौबीस माइनस सोलह मिलेगा तो क्या होगा सर, चौबीस माइनस सोलह कीजिएगा तो आठ एन बराबर इधर होगा आठ, क्योंकि सौ चौबीस में से सोलह घटाइएगा तो आपको आठ मिलेगा। अब इस आठ से आठ को भाग दीजिएगा तो एक मिलेगा, यानी कि n का मान आपको एक मिल गया। और आपको निकालना है सबसे बड़ी संख्या, तो इसमें सबसे बड़ी संख्या है प्यारे बच्चों यह टू एन प्लस सात। सबसे बड़ी संख्या कौन है, टू एन प्लस सात है। तो अब आपको सबसे बड़ी संख्या का वैल्यू निकालना है। तो देखिए आपको सबसे बड़ी संख्या का वैल्यू निकालने के लिए कुछ भी नहीं करना है, टू एन प्लस सात में एन का मान रख देना है। तो सर टू तो टू है, एन का मान अभी जस्ट हम लोग निकाले हैं एक और प्लस सात है तो सात। अब क्या होगा सर, दो को एक से गुना करेंगे दो और सात तो सात है और सात तो नौ, आपका फाइनल आंसर होगा जो कि दूसरा ऑप्शन में दिया गया। समझ में आ गया? तो इस तरह से आप बनाएंगे इस टाइप के क्वेश्चन को। नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम बढ़ेंगे आपके सोलह नंबर क्वेश्चन, किसी वितरण का माध्य पच्चीस तथा एक पद अठारह हो, माध्य पच्चीस और एक पद कितने हैं, अठारह है, तो इस पद का माध्य है। तो इस पद का क्या करना है, माध्य। सिंपली प्यारे बच्चों आपको क्या करना है कि जो पद दिया गया है उसमें से आप माध्य के वैल्यू को इस टाइप के क्वेश्चन में घटा दीजिएगा। तो घटाइएगा, 18 में से 25 अगर घटाइएगा तो मिलेगा माइनस सात, जो कि ऑप्शन तीन में दिया गया है। तो इसमें कोई लोचा नहीं है, कोई बड़ा काम आपको यहाँ पर नहीं करना है। नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम बढ़ेंगे आपके सत्रह नंबर प्रश्न की ओर। सत्रह नंबर प्रश्न क्या है समझने की कोशिश कीजिएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि किसी वितरण में चार मान आपको दिया गया है एक तीन दो की बारंबारता जो है तीन दो एक है, तो वितरण का माध्य ज्ञात करिए। वितरण का क्या ज्ञात करना है, माध्य ज्ञात करना है। तो सीधा सीधा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो एक दो तीन है वो चर मान है और ये जो आप देख सकते हैं दो तीन एक है वो बारंबारता है, बारंबारता है। तो प्यारे बच्चों आप सभी जानते हैं कि चर मान को x से सूचित किया जाता है और बारंबारता को f से सूचित किया जाता है। तो अगर हम चर मान यहाँ पर लिखने की कोशिश करें तो चर मान कितना है, चर मान है आपका एक दो और तीन, और साथ ही साथ आ, इसका बारंबारता भी लिख देते हैं। तो बारंबारता लिखेंगे तो बताइए कि एक का बारंबारता कितना दिया हुआ है, तो सर तीन दिया हुआ है, एक का बारंबारता तीन।
दो का बारंबारता दो ही है और लास्ट वाले तीन का बारंबारता एक है। तीन का बारंबारता कितना है? एक है। अब आप एफ निकाल चुके हैं और एक्स तो पहले से दिया ही हुआ था, तो आप निकाल लीजिए एफ एक्स। क्या निकाल लीजिए इसके मदद से पहले? एफ एक्स। तो बताइए एक और तीन को गुना करेंगे तो तीन होगा, दो और दो को गुना करेंगे तो चार होगा, और एक और तीन को गुना करेंगे तो तीन होगा। ये हो गया प्यारे बच्चों आपका एफ एक्स। क्या हो गया? F x. आप बोलेंगे सर ये सब क्यों निकाल रहे हैं? तो देखिए जब कभी भी क्वेश्चन में आपको चरमान दिया गया हो और उसका बारंबारता भी दिया गया हो और तब अगर माध्य निकालने के लिए बोले तो आप पहले ये वाला काम कर लीजिएगा। एक्स और एफ तो दिया ही है, आप पहले क्या कर लीजिएगा तो एफ एक्स निकाल लीजिएगा। क्या निकाल लीजिएगा? एफ एक्स। और एफ एक्स निकालने के बाद अब आप आंसर आराम से निकाल लेंगे, क्योंकि प्यारे बच्चों आप सभी को पता है आपको निकालना है माध्य, और माध्य निकालने का जो सूत्र होता है वो सूत्र होता है सिग्मा एफ एक्स बट्टा सिग्मा एफ। तो मान बैठाइए, मान बैठाइए जल्दी से कितना होने वाला है। तो मान सर सीधी सीधी बात है, सिग्मा एफ एक्स का मतलब है कि एफ एक्स का जोड़, एफ एक्स का जोड़। तो यहाँ पर सिग्मा एफ एक्स जो निकालिएगा तीन और चार सात और तीन कितना होगा सर? दस होगा। कितना होगा? दस होगा। तो सिग्मा एफ एक्स तो मुझे मिला सर दस, और नीचे में लिखेंगे सिग्मा एफ, तो ये है एफ। अब इसको आप क्या कर लीजिए, जोड़ लीजिए। तो सर तीन दो पाँच और एक छः, सिग्मा एफ कितना मिला? छः मिला, यानी कि दस बट्टे छः आपका आंसर हो सकता है। लेकिन यहाँ पर इसको दो से भाग दीजिएगा तो तीन होगा, इसको दो से भाग दीजिएगा तो पाँच होगा। सो डैट यहाँ पर आपका पाँच बट्टे तीन, पाँच बट्टे तीन फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर प्यारे बच्चों तीन में आपको दिख रहा है। समझा आपने कुछ? इस तरह से आप निकालिएगा, जब चरमाना और बार, बारंबारताएं दी जाए तो आप इस तरह से सिंपली निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आपका अठारह नंबर क्वेश्चन है। अठारह नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि किसी वितरण के चरमान x एवं माध्य x के ऊपर रेखीय कोष्ठ है तो sigma X I minus X के ऊपर रेखीय कोष्ठ बराबर होगा, किसके बराबर होगा? तो वो जो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका 18 के लिए जो फर्स्ट सही आंसर हो जाएगा वो आपका फर्स्ट ही होगा, जीरो होगा। कितना होगा? जीरो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट आपका उन्नीस नंबर की यदि एक्स वन एक्स टू का माध्य छः है, एक्स वन एक्स टू का माध्य कितना है? छः है, एवं यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि x one x two x three का माध्य सात है तो एक्स थ्री का मान बताइए। किसका मान बताना है? एक्स थ्री का मान बताना। सिंपल है, वेरी सिंपल। कैसे है वेरी सिंपल? आप सबसे पहले बताइए एक्स वन और एक्स टू का माध्य छः है, यानी कि ये दो चर मान है एक्स वन और एक्स टू और इसका माध्य छः है। तो इसका मतलब यह कहने की कोशिश कर रहा है कि एक्स वन और प्लस एक्स टू को दो से भाग दीजिएगा तो आपको छः मिलेगा। क्या मिलेगा? छः, क्योंकि माध्य ही न है तो जोड़ के दो से भाग दीजिएगा तब ना माध्य मिलेगा आपको। इसको हल्का पहले आप सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व कीजिएगा तो आप एक्स वन को एक प्लस एक्स टू को वन से गुना कीजिएगा तो आपको सेम टू सेम मिलेगा। X one plus x two और दो को छः से कोना कोनी गुना कीजिएगा तो बारह मिलेगा। यानी कि प्यारे बच्चों यहाँ पर मुझे एक बात पता चला कि x one plus x two का जो मान है वो बारह है, नहीं मिला। X one plus x two बराबर बारह दिख रहा है। पुनः आप क्वेश्चन में एक चीज़ देखिए, कुछ बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कि एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री का माध्य सात है, यानी कि एक्स वन में जोड़ेंगे हम एक्स टू को और फिर जोड़ेंगे एक्स थ्री को और तीन से भाग देंगे इस बार, तब ये सात मिलेगा क्योंकि माध्य है सात, ऐसा बोला गया है। ठीक है, अब तो आपका काम आसान हो गया। कैसे आसान हो गया सर? देखिए आप इसको कोना कोनी गुना कर लीजिए, कोना कोनी गुना कीजिएगा x one plus x two plus x three को वन से तो सेम टू सेम होगा, x one plus x two plus x three, तीन को सात से गुना कीजिएगा तो इक्कीस होगा। और अब आप एक्स थ्री का मान आराम से निकाल लेंगे। कहेंगे सर कैसे निकलेगा? तो देखिए एक्स वन और प्लस एक्स टू का मान यहाँ पर आपको मिला हुआ है पहले से बारह, कितना मिला हुआ है बारह। तो हम यहाँ पर एक्स वन और प्लस एक्स टू के जगह पर लिख देंगे बारह और फिर प्लस क्या है एक्स थ्री है, प्लस में क्या है एक्स थ्री। बारह में एक्स थ्री को जोड़िएगा, फिर दाहिने में इक्कीस है। अब आप आराम से आंसर निकाल लेंगे। एक्स थ्री को बाएं रखिए, दाहिने में इक्कीस है, ये बारह जाएगा तो माइनस बारह होगा। फिर आप एक्स थ्री लिख करके इक्कीस में से बारह घटाइएगा, तब जो आंसर मिलेगा बारह में से ग्यारह में से दो जाएगा तो आपका नौ आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा? नौ। कहने सुनने की कोई ज़रूरत है नहीं, आपके ऑप्शन नंबर चार में दिए गए हैं। तो समझा आपने कि कैसे इस तरह के क्वेश्चन को हम बनाएंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीका, समझा। चलिए नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम बात करेंगे आपके 20 नंबर क्वेश्चन के बारे में। 20 नंबर क्वेश्चन क्या है जरा समझने सीखने की आप लोग भी कोशिश करें और देखने की कोशिश करें कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, पहले तो यह समझिए। तो क्वेश्चन में है कि तीन संख्याओं का माध्य छः है, तीन संख्या का माध्य छः है, यदि उनमें दो संख्याएं क्रमशः पाँच और आठ हो तो तीसरी संख्या ज्ञात कीजिए। बहुत अच्छा, तीन संख्या का माध्य छः है, इसमें से पहला संख्या है पाँच, दूसरा संख्या आठ है। तो भाई साहब यहाँ पर पहला संख्या पाँच है, दूसरा संख्या आठ है, आपको तीसरा संख्या ज्ञात करना है। तीसरा संख्या को आप x मान लीजिए। क्वेश्चन में बोला है कि इसका माध्य जो है वो छः है, इसका माध्य कितना है, छः है, देख सकते हैं। इसको आप छः बट्टा एक कर दीजिए। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व कीजिएगा, तेरह पाँच कितना होगा सर, सॉरी पाँच आठ आठ तेरह हो जाएगा, पाँच आठ तेरह आर प्लस एक्स, कोना कोनी इसको सर एक से गुना कीजिएगा ना तो ये इतना ही होगा। तीन को छः से गुना कीजिएगा तो अठारह मिलेगा। अब आप x बराबर अठारह माइनस तेरह करेंगे तो बताइए x का वैल्यू कितना होगा। अठारह में से तेरह घटाएंगे तो पाँच यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। क्या आंसर मिल गया सर, पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया गया। किसमें दिया गया पाँच? ऑप्शन दो में दिया गया है। तो आप इस तरह से सिंपली बना सकते हैं कि नहीं सर, बना लेंगे एकदम, कोई दिक्कत नहीं है। चलो नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पर आपसे इक्कीस नंबर क्वेश्चन के बारे में। क्या पूछ रहा है इक्कीस नंबर क्वेश्चन? सिंपल है, पूछ रहा है कि किसी वितरण में चार संख्याओं के आ, संख्याएं हैं। भाई साहब वितरण में चार संख्याएं हैं, में चार आंकड़े हैं, सॉरी चार आंकड़े हैं, जिसका योग चौवालीस, हाँ सॉरी चालीस है। चार संख्या का योग कितना है, चालीस। और वितरण का माध्य क्या है? देखिए योग चालीस है, चार संख्या का, अब इसको चार से भाग दे देंगे तो माध्य निकल जाएगा। चार संख्या का योग चालीस है तो इसका माध्य अगर निकालने के लिए बोले तो योग ऊपर में तो ऑलरेडी है, नीचे में कितना संख्या का योग चालीस है तो चार संख्या का, इसलिए चार से भाग दे देंगे, चार दाहें चालीस, यानी कि दस आंसर आपका हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया गया है। ओके, अब चलो मेरे प्यारे बच्चों मेरे साथ बाईस नंबर क्वेश्चन की। बाईस number question very very simple question है, समझने की कोशिश कीजिएगा तो बहुत ही आसान, नहीं समझने की कोशिश कीजिएगा तब तो आपके लिए दुनिया का सब चीज़ भारी ही है। तो चलिए देखते हैं क्या है नहीं है। सात विद्यार्थियों का माध्य जो है ना, सात विद्यार्थियों का माध्य पचपन के जी है। सात विद्यार्थियों का माध्य कितना है, पचपन के जी।
यदि उनमें से छः का माध्य अंठावन के जी है, छः का माध्य कितना है, अंठावन के जी है, और तो इस स्थिति में पाँच पैंतीस और पैंतीस तीन से बिल्कुल ठीक है। तो इस स्थिति में प्यारे बच्चों आपको क्या बोला गया है, सातवें का भार क्या है, सातवां जो बच्चा है, सातवां जो विद्यार्थी है उसका भार निकालना है। देखिए क्वेश्चन में बोला क्या, सात विद्यार्थियों का माध्य भार है पचपन के जी। सात विद्यार्थी में पहला का वजन हम मान लेते हैं कि ए है, दूसरा का वजन बी है, तीसरा का सी है, अगले का डी ई एफ और जी। सात बच्चों का ये वजन है। इस सभी को जोड़ करके, इस सभी को प्यारे बच्चों क्या करेंगे, जोड़ करके आप सात से अगर भाग दे दीजिएगा तो ये कहलाएगा सात बच्चों के वजन का माध्य, क्योंकि आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या कर रहे हैं आप। और माध्य क्वेश्चन में है पचपन, माध्य कितना है पचपन, पचपन बट्टा हम कर देते हैं एक। अब देखिए कि आखिर क्या होने वाला है आगे। बिल्कुल ठीक ही है। एक काम कीजिए, इसको एक बार सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व कीजिएगा तो क्या होगा सर, ए से लेके जी तक को एक से गुना कीजिएगा तो सेम टू सेम मिलेगा। क्या मिलेगा sir, A plus B plus C plus D plus E plus F plus G. कोना कोनी गुना कीजिएगा एक से तो सेम टू सेम ऐसा ही मिलेगा। अब सात से पचपन को गुना करना है तो पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच हासिल तीन, पाँच सत्ते पैंतीस और तीन अड़तीस। इसका नाम अभी फिलहाल आप समीकरण एक दे दीजिए, ठीक है। और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ये सात बच्चों का है और पुनः क्वेश्चन में एक बात और बोला गया है। क्या बोला गया है कि उनमें छः का माध्य पचपन के जी है, यानी कि A plus B plus C plus D plus E plus F बट्टे छः जो है ना वो है अंठावन के जी। कितना है, अंठावन के जी है। हम अंठावन बट्टे कर देते हैं एक। ये छः बच्चों का माध्य से रिलेटेड चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देखिए कितना सिंपल हो जाएगा। इस ए से एफ तक को गुना करेंगे एक से तो सेम टू सेम मिलेगा, यानी कि A plus B plus C plus D plus E plus F बराबर अंठावन को छः से गुना करना होगा। कोना कोने गुना कर रहे हैं तो।
बात तो यही होगा। तो चलिए गुना करते हैं। अंठावन को छः से गुना कीजिएगा तो क्या होगा सर, सिंपल सी बात है, आठ छक अड़तालीस का यहाँ पर हो जाएगा आपका आठ हासिल चार, पाँच छक तीस और चार चौंतीस, तो तीन सौ अड़तालीस हो गया। यहाँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ आपको मिला, क्या मिला आप देखिए जरा कि ए से एफ तक का मान है तीन सौ अड़तालीस। इसका मतलब अगर हम समीकरण एक में ए से एफ तक का मान डाल दे तो जी का मान यानी कि सातवें बच्चे का जो वजन है वो आराम से आपको मिल जाएगा। तो हम करेंगे भी वही, समीकरण एक में ए से एफ तक का योग 348 हम रखेंगे तो क्या होगा सर, इसका जो वैल्यू है वो 348 हो जाएगा। क्या होगा 348 और प्लस बच गया लास्ट में जी, क्या बच गया, जी बच गया। और फिर दाहिने में क्या है तो सर तीन सौ पचासी, तीन सौ पचासी है। अब तो सर जी का मान आराम से मिल जाएगा, बिल्कुल मिलेगा भाई, हमेशा आराम से ही मिलता। तो जी बराबर क्या होगा, तीन सौ पचासी माइनस तीन सौ अड़तालीस, जी का वैल्यू क्या होगा देखिएगा, पंद्रह में से आठ गया तो सात, सात में से चार जाएगा तो तीन, यानी कि सैंतीस के जी, सैंतीस के जी आपका फाइनल आंसर ही होगा। सारा का सारा के जी में था तो हमने इस बच्चे का भी के जी में ही मान क्या किया है, बता दिया है। तो आप इस तरह से इस सिस्टम से बनाइएगा, कभी गलती यहाँ पर नहीं होने वाला है। नेक्स्ट हम तेईस नंबर क्वेश्चन का बात करेंगे कि केंद्रीय प्रवृत्ति की सबसे उपयुक्त माप क्या है। तो अगर सबसे उपयुक्त माप आपसे पूछा जाए तो आप बताइएगा माध्य, क्योंकि बहुलक निकालने में भी, में भी माध्य का जरूरी पड़ता है और माध्यक निकालने में भी माध्य का जरूरी पड़ता है। ठीक है, माध्य आप याद रखें। चौबीस है कि वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य कितनी विधियों से निकाला जा सकता है। तो बहुत सारे विधि है जिसमें आपको एक्यूरेट संख्या का अगर बात किया जाए कि कितने विधि है तो बोलेंगे तीन विधि है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका पद विचलन विधि क्या ज्ञात करने की एक विधि है, तो वो है माध्य ज्ञात करने की। तो आपका ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। एंड इस तरह से हमने इस चैप्टर से रिलेटेड सारे के सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन किया है। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। And L G R study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तो तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.